यूट्यूबर्स आइए मंत्रिमंडल का लास्ट मिनट का रिवीजन कर लेते हैं एक बार। जल्दी से देख लेते हैं कि Madhya Pradesh सरकार में सरकार में कौन कौन से मंत्री किस किस पोजीशन पर व्याप्त हैं। सबसे पहले श्री शिवराज सिंह चौहान, ये हमारे चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री हैं। सामान्य प्रशासन को देखते हैं, नर्मदा घाटी विकास विमानन एवं अन्य विभाग जो किसी मंत्री को आवंटित नहीं है उसको भी देखते हैं। इसके बाद है श्री जयंत कुमार मलैया, ये फाइनेंशियल और टैक्स की मिनिस्ट्री को संभालते हैं। इनका जो प्रभार है, इनको इंदौर और कटनी को, कटनी का भी इनको प्रभार मिल रखा है, ये वहाँ की जो लोकेलिटी है उसको भी देखते हैं। अगला है डॉक्टर गौरी शंकर सेजवार, ये पंचायत एवं ग्रामीण विकास, सामाजिक न्याय एवं निःशक्त जन कल्याण के मंत्री हैं। इनका जो प्रभार है, जो रीजन है, वो भोपाल है। अगला है डॉक्टर गौरी शंकर सेजवार, वन योजना, आर्थिक एवं सांख्यिकी मंत्री हैं, जबलपुर रीजन है इनका। श्री नरोत्तम मिश्र जी, जल संसाधन, जनसंपर्क एवं संसदीय कार्य मंत्री हैं, रीवा इनका रीजन है। सुश्री कुसुम महदेले मंत्री, मंत्री लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी जेल, ये मंत्री लोक स्वास्थ्य और यांत्रिकी जेल मंत्री भी हैं। दमोह और छतरपुर जो है वो इनका अधिकार क्षेत्र है। कुंवर विजय शाह, ये स्कूल शिक्षा के मंत्री हैं और खरगोन और बड़वानी को देखते हैं, ये दो जिले हैं। श्री गौरीशंकर चतुर्भुज बिसेन मंत्री हैं, किसान कल्याण एवं कृषि विकास के मंत्री हैं। ये ग्वालियर रीजन को देखते हैं और छिंदवाड़ा रीजन को देखते हैं। श्री रुस्तम सिंह जी, लोक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण और आयुष विभाग भी इनके अंडर में आता है। शिवपुरी और टीकमगढ़ जो है रीजन, इसको देखते हैं। श्री ओम प्रकाश धुर्वे, ये मंत्री हैं खाद्य, फूड, नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण, उपभोक्ता संरक्षण और श्रम विभाग, तीन विभाग इनके अंडर आते हैं। उमरिया और सतना जो है वो रीजन को देखते हैं। श्री उमा शंकर गुप्ता राजस्व मंत्री हैं, विज्ञान के भी और विज्ञान और प्रौद्योगिकी भी हैं, प्रौद्योगिकी सागर और भिंड जिले को देखते हैं। ये सागर और भिंड जिले का प्रभार भी इनके ऊपर दे रखा है। श्रीमती अर्चना चिटनिस महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं, मंदसौर और नीमच जिले को देखती हैं। श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया खेल और युवा विकास, युवा कल्याण, धार्मिक न्यास और धर्मस्व मंत्री, राजगढ़ जिले को देखती है। श्री पारस चंद्र जैन ऊर्जा, नवीन एवं नवकरणीय ऊर्जा मंत्री, खंडवा बुरहानपुर को देखते हैं। श्री राजेंद्र शुक्ल खनिज संसाधन, वाणिज्य उद्योग और रोजगार प्रवासी भारतीय मंत्री, शहडोल और सिंगरौली को देखते हैं।
श्री अतर सिंह आर्य, पशुपालन, मछुआ कल्याण, मत्स्य विभाग जो है वो इनके अंडर आता है। कुटीर, छोटे उद्योग, ग्रामोद्योग, पर्यावरण से रिलेटेड जो भी है वो भार, वो मंत्रालय इन्हीं के ऊपर है। और साथ में प्रदेश का जो भार है वो धार जो जिला है वो इनके अंडर में आता है। श्री रामपाल सिंह लोक निर्माण विधि एवं विधायी कार्य मंत्री हैं। नरसिंहपुर, सीहोर, विधि लॉ से रिलेटेड और जो लोक निर्माण से रिलेटेड है उसको देखते हैं। नरसिंहपुर और सीहोर जिले का भी प्रभार इनके ऊपर है। श्रीमती माया सिंह, नगरीय विकास एवं आवास मंत्री, ये ये जो अर्बन डेवलपमेंट है, अर्बन डेवलपमेंट इसको देखते हैं। दतिया और मुरैना जिले का प्रभार भी है। श्री भूपेंद्र सिंह मंत्री हैं, गृह पर्यावरण के उज्जैन और विदिशा का प्रभार भी है इनके ऊपर। श्री जयभान सिंह पवैया, उच्च शिक्षा, लोक सेवा प्रबंधन, जन शिकायत निवारण, तीन चीज़ें इनके ऊपर है, तीन मंत्रालय इनके ऊपर है। गुना और अशोकनगर का प्रभार है। राज्य मंत्री की बात करते हैं तो दीपक जोशी जी, जोशी जी जो हैं वो राज्य मंत्री हैं। तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास, इनको स्वतंत्र प्रभार मिल रखा है। श्रम स्कूल शिक्षा का भी शाजापुर और रतलाम इनको देख रखा है। देख, ध्यान से देखने वाली बात है कि patwari के एग्जाम में इनसे रिलेटेड योजनाएं आएंगी, तो जो नेक्स्ट वीडियो है हमारा फास्ट ट्रैक रिवीजन योजना का, उसको ज़रूर देख लेना। अब दीपक जोशी जी जो हैं वो तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास का इनको प्रभार मिल रखा है। तो इसमें जो योजना है उसको दिखाने के लिए, उसको समझने के लिए आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो को एक बार देख लेना, तो सारी योजनाएं एक बार में क्लियर हो जाएंगी। श्री लाल सिंह आर्य जी नर्मदा घाटी विकास का स्वतंत्र प्रभार है, सामान्य प्रशासन भी देखते हैं, विमानन आनंद देखते हैं, जनजातीय कार्य, अनुसूचित जाति कल्याण विभाग भी देखते हैं। बैतूल और हरदा का प्रभार इनको दे रखा है। श्री शरद जैन जी, ये लगभग चार डिपार्टमेंट देखते हैं। पहला है चिकित्सा शिक्षा, लोक स्वास्थ्य, परिवार कल्याण और संसदीय कार्य। बालाघाट और सिवनी जो हैं इनके, इन इस प्रदेश के प्रभार हैं, इनके उनको दे रखा है प्रभार। श्री सुरे, सुरेंद्र पटवा, सुरेंद्र पटवा संस्कृति, पर्यटन, किसान कल्याण, कृषि विकास का प्रभार, मंत्रालय का प्रभार इनको दे रखा है। देवास और आगर जिले जो हैं इनको भी ये संभालते हैं। श्री हर्ष सिंह राज मंत्री हैं, जल संसाधन के, सीधी जिले को देखते हैं। श्री संजय सत्येंद्र पाठक राज्य मंत्री हैं, सूक्ष्म लघु, लघु और मध्यम, मध्यम उद्यम, ये एमएसएमई डिपार्टमेंट जो है, उच्च शिक्षा, सामाजिक न्याय एवं निःशक्ति जन कल्याण को भी देखते हैं। मंडला और अनूपपुर जो है इनके प्रदेश प्रभार है। श्रीमती ललिता यादव राज्य मंत्री हैं, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक कल्याण, विमुक्त घुमक्कड़ एवं अर्ध घुमक्कड़ जनजाति कल्याण, महिला एवं बाल विकास जो है वो इनके अंडर में आता है। श्योपुर और पन्ना राज्य को का जो प्रभार है वो भी इनको दे रखा है।
श्री विश्वास सारंग जो हैं, सहकारिता, भोपाल गैस त्रासदी जो है वो मंत्र एक और उनका पुनर्वास का जो प्रभार है वो इनको दे रखा है। पंचायत और ग्रामीण विकास जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, पंचायत और ग्रामीण विकास का प्रभार भी इनको दे रखा है। झाबुआ और अलीराजपुर को देखते हैं ये। श्री सूर्य प्रकाश मीना, उद्यानिकी तथा खाद्य प्रसंस्करण इनका स्वतंत्र प्रभार है, खाद्य प्रसंस्करण उद्यानिकी का। वन क्षेत्र भी देखते हैं, वन मंत्रालय भी देखते हैं, रायसेन और होशंगाबाद का प्रभार जो है वो इनको मिल रखा है। नेक्स्ट वीडियो जो है वो है Madhya Pradesh की योजनाएं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, काफ़ी लगभग 10 से 5 नंबर उसी से बन रहे हैं लोगों के। काफ़ी लोगों ने बोला था कि सर योजनाओं को लेकर एक वीडियो फास्ट ट्रैक ले आइए सो that जल्दी से रिवीजन हो सके। हालांकि यूट्यूब पर काफ़ी डिटेल में चीज़ें दे रखी हैं, अननेसेसरी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन पॉइंट वाली बात है कि लास्ट मिनट के रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए ये बेस्ट रहेगा। इसका पीडीएफ जो है मैंने लिंक में नीचे दे रखा है, अगर इसका पीडीएफ डाउनलोड करके देखना है तो पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। ईयरफोन में लगा के देखना है ईयरफोन में लगा के देखिए, और वीडियो अगर देख सकते हैं तो बहुत अच्छा है। लाइक की उम्मीद है, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और बाकी लोगों को भी इसके बारे में बताते रहिए। Thank you.